जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज हम कवर करने वाले हैं फिफ्टींथ ऑफ DECEMBER के CURRENT AFFAIRS। यहाँ पे अपन जानेंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और डॉट्स को धीरे-धीरे अपन चीजें को कनेक्ट करेंगे। और यहाँ पे आप एक पंद्रह क्वेश्चन नहीं, आप पूरी बहुत सारी चीजें यहाँ से सीख के जाओगे। तो रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को आप एंड तक देखिए, और अगर आप कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है। चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन ही काफी इंपॉर्टेंट है, which country pass world first law to ban smoking for future generation. कौन सी कंट्री ने ये किया है? तो ये किया है न्यूजीलैंड ने, जो 2008 के बाद जो जनरेशन, अ, बॉर्न हुए हैं जो लोग, उनके लिए स्मोकिंग बैन कर दी है न्यूजीलैंड ने। तो आप ये चीज ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड का कैपिटल क्या है? न्यूजीलैंड का कैपिटल है वेलिंगटन, ठीक है, वेलिंगटन से आप याद रख सकते हो। अच्छा, वेलिंगटन पता है, Wellington southern most capital city है जो वर्ल्ड की है। Southern most capital city, southern most capital city अगर आपसे पूछ लें वर्ल्ड की क्या है, तो आप बोलोगे वेलिंगटन, ठीक है। और इसमें क्या याद रख सकते हो? अच्छा, प्रेसिडेंट कौन है यहाँ की? यहाँ की प्रेसिडेंट है जैकिंडा आर्डर्न, है ना। और न्यूजीलैंड ने रिसेंटली है ना अभी लॉन्च, अ, लैंड किया था वर्ल्ड का फर्स्ट वुडन सैटेलाइट, वर्ल्ड का, वर्ल्ड का फर्स्ट वुडन सैटेलाइट। कि अगर आपसे पूछ लें वर्ल्ड का वुडन फर्स्ट सैटेलाइट किसने लॉन्च किया था, तो आप बोलोगे न्यूजीलैंड ने। एक चीज और बताता हूं मैं न्यूजीलैंड से रिलेटेड, न्यूजीलैंड फर्स्ट कंट्री है जिसने अप्रूव किया था vote for women's. Vote for women's किसने अगर फर्स्ट टाइम अप्रूव किया था तो वो थी न्यूजीलैंड। कब किया था? 1893 में। ये चीज आप ध्यान रखना, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और कुछ तो इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। Divya T S won the first women national title in which sports. अभी मैंने आपको जैसा बताया था कि कहाँ पे चल रहा है ये सिक्सटी फिफ्थ नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप कहाँ पे हो रही है, तो आप बोलोगे सर भोपाल में। भोपाल में हो रही, मैंने आपको पांच छह बार बता चुका हूँ ये चीज। तो ये किसने जीता है? ये जीता है, ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो ये है अपनी शूटिंग से, ठीक है। इसमें आप मनु भाकर भी नाम याद रख सकते हो, मनु भाकर ने भी जीता था, है ना, जूनियर चैंपियनशिप में, जूनियर वुमेन्स एयर उसमें, है ना। तो आपको ये ध्यान रखना है ये कहाँ पे हो रहा था, एक भोपाल में हो रहा था। और दिव्या टीएस अगर आपसे पूछ लें किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो आप बोलोगे कैसे, शूटिंग से। कहाँ की है ये? कर्नाटका की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। Which state has applied for GI tag for the famous Beypore Uru boat? Beypore Uru boat जो कहाँ की है, वो है केरला की। कौन से स्टेट ने किया है अप्लाई? जीआई टैग क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, है ना। ये वो, ये बोट के बारे में अपन जान लेते हैं। It is a wooden dhow ship, ये एक वुडन से बनी हुई डो शिप है, हैंडक्राफ्ट बाय स्किल्ड आर्टिशियन, है ना, और कारपेंटर्स बाय बेपुर केरला। ये बहुत, अच्छी चीज़ है। और इसमें कि काय से बनती है? मालाबार टीक से, मालाबार टीक से बनती है ये बोट। और probably the biggest handicraft in the world, इसे अपन बिगेस्ट एक हैंडीक्राफ्ट बोल सकते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा, बेपुर उरु बोट कहाँ की है? ये है केरला की। अच्छा, अब अगर मैं आपको पाँच जीआई इंडिकेशन टैग बता दूँ जो अभी रिसेंटली न्यूज में भी थे और अपन को जानना बहुत इंपॉर्टेंट भी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जैसे कंदमाल हल्दी, कंदमाल हल्दी है ना, कहाँ की है? ये है उड़ीसा की, है ना। और चिन्नूर राइस, चिन्नूर राइस कहाँ के हैं ये? ये है मध्य प्रदेश के। और कोल्हापुरी चप्पल, कोल्हापुरी चप्पल तो आपको सबको पता ही होगा, कोल्हापुरी चप्पल ये कहाँ की है? महाराष्ट्र की। और क्या जान सकते हो? रेड ऑरेंजेस, रेड ऑरेंजेस कहाँ के? ये मत बोलना नागपुर के, महाराष्ट्र के, ये हैं अपने मणिपुर के। इन्हें रिसेंटली जीआई टैग मिला है 2022 का। और एक और बताता हूँ, दुंदियाल, दुंदीगल लॉक, हाँ दुंदीगल लॉक, दुंदीगल लॉक ये कहाँ के हैं? ये है तमिलनाडु के। तो ये पाँच आप जीआई टैग याद रख सकते हो, बाकी मैं आपको नेक्स्ट उसमें बता दूँगा, है ना। और, और क्या, अभी रिसेंटली ना पोहा, जो इंदौर का फेमस स्ट्रीट फूड है पोहा, इनने भी अभी जीआई टैग के लिए अप्लाई किया था, तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following joins elite list with 10,000 plus test runs and 50 plus wicket? किसने अब भी ये कर दिखाया है? तो ये किया है जॉय रूट ने। जॉय रूट कौन सी टीम से खेलते हैं? जॉय रूट हैं इंग्लैंड के प्लेयर, ठीक है, इंग्लैंड के प्लेयर हैं। इससे पहले दो लोग और कौन थे? इससे पहले थे जैक कालिस जो कि साउथ अफ्रीका के प्लेयर थे, और ऑस्ट्रेलिया के जो थे स्टीव वॉक, है ना, वो थे इसमें, इस लिस्ट में पहले से। तो आपको ये दो नाम भी याद रखना है। अभी रिसेंटली आपने ईशान किशन का सुना होगा। ईशान किशन ने एक एलाइट ग्रुप ज्वाइन किया है, 200 प्लस एलाइट ग्रुप, जिसमें कितने इंडियंस पहले से थे? 3 इंडियंस पहले से थे। ईशान किशन को जोड़ के कितने हो गए? 4। और अगर वर्ल्ड की बात करें तो 7 उसमें टोटल हैं जिसमें 200 स्कोर किया है। तो आप ये चीज ध्यान रख सकते हो। ईशान किशन, ये क्वेश्चन पक्का आएगा ईशान किशन से रिलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The National Energy Conservation Day is celebrated every year on, कौन से दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है फोर्टीन्थ ऑफ DECEMBER को। इसकी मुझे थीम नहीं मिली थी, इसकी थीम क्या थी? तो ये कब से मनाया जा रहा है? ये मनाया जा रहा है 1991 से। ये 1991 से ये डे सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो। बाकी आपको ये ध्यान रखना है, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे आ जाए तो आप बोलोगे फोर्टीन्थ ऑफ DECEMBER को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। International Tea Day is observe every year on, कौन, कौन से दिन मनाया जाता है? तो ये आज ही के दिन मनाया जाता है फिफ्टींथ ऑफ DECEMBER को, ठीक है। टी जो कि काय से बनता है? Camellia sinensis plant, Camellia sinensis plant से बनता है, और ये वर्ल्ड की मोस्ट कंज्यूम्ड ड्रिंक है आफ्टर वाटर, ठीक है। वाटर के बाद अगर कुछ पीते हैं लोग उन, तो वो क्या पीते हैं? अपना टी, ठीक है, टी। अगर आप टी के शौकीन हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और इसमें अपन क्या याद रख सकते हैं?
अच्छा, इंटरनेशनल टी डे तो आपको पता है फिफ्टींथ ऑफ DECEMBER को। इसकी थीम, इसकी थीम क्या थी पता है? Tea and fair trade, tea and fair trade इसकी थीम थी। अगर मैं आपसे टॉप थ्री कंट्रीज की बात कर लूं प्रोड्यूसिंग ऑफ टी में, तो आप बोलोगे सर फर्स्ट पे है चाइना, सेकंड पे है इंडिया और थर्ड पे है केनिया। ठीक है, आप ये तीनों कंट्रीज याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंटली इंडिया न्यूज में आई थी for the production of tea में, तो आप इसको याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सेवंथ क्वेश्चन देख लेते हैं। टेन डिस्ट्रिक्ट को digitisation hubs DCDH inaugurated by Chief Justice of India in which state? कौन से स्टेट में किया है डीसीडीएच डिजिटाइजेशन हब्स? तो ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जी ने किया है, जिनका नाम है डी वाई चंद्र जी। और ये कौन से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है? ये है फिफ्टीथ, पचासवें चीफ जस्टिस हैं। इनने अभी रिसेंटली नाइन नवंबर को इनने शपथ ली थी। किसने दिलवाई थी? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने, द्रौपदी मुर्मू जी ने, है ना। तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो। इस ये कौन से स्टेट में किया है? तो ये स्टेट किया है उड़ीसा में, उड़ीसा स्टेट में किया है इनने इनॉग्रेट। आप ये चीज ध्यान रख सकते हो। Digitisation makes access to records easier for authorised person. Digitisation से क्या होगा? इससे जो रिकॉर्ड्स है ना, रिकॉर्ड्स रहेंगे वो जो इजी, इजी वे में उन लोगों को फाइंडिंग में हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The CBIC celebrates 60 years of Custom Act. On this occasion, India Custom released a mascot. Name the mascot. इस टाइप के क्वेश्चन है ना, आपसे पूछ लेते हैं कि मैस्कट का नाम बताओ, ये किसने लॉन्च किया है मैस्कट। तो ये लॉन्च किया है अपना सीबीआईसी ने, ठीक है। सीबीआईसी जिसका फुल फॉर्म होता है Central Board of Indirect Taxes and Customs, है ना। आप ये चीज ध्यान रखना। तो इसका मैस्कट का नाम क्या है? मैस्कट का नाम है ऑफिसर हंस, ऑफिसर हंस, है ना। ये आप दे सक, देख सकते हो ये वाली इमेज ऑफिसर हंस का। Celebrating 60 years of custom act. अगर आपसे पूछ ले कस्टम एक्ट कब आया था तो आप बोलोगे 1962 में, ठीक है। और क्या याद रख सकते हो? और अच्छा, फॉर्मेशन कब हुआ था सीबीआईसी का? सीबीआईसी का फॉर्मेशन हुआ था 1964 में, ठीक है। कस्टम एक्ट आया था 1962 में और फॉर्मेशन हुआ था 1964 में। और इसमें आपको याद कुछ नहीं रखना है, बस ऑफिसर हंस के बारे में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Meghalaya government adopted an आंदोलन अगेंस्ट ट्यूबरक्लोसिस। टीबी के अगेंस्ट रिसेंटली मेघालय सरकार ने एक आंदोलन छेड़ दिया है, तो उस आंदोलन का नाम आपको बताना है। उस आंदोलन का नाम है जन आंदोलन, ठीक है। जन आंदोलन रिसेंटली अगर आपसे पूछ लें कौन सी सरकार ने किया तो आप बोलोगे मेघालय ने। और ये किससे रिलेटेड है जन आंदोलन? ये है ट्यूबरक्लोसिस से। आप ये चीज भी ध्यान रखना, आपसे पूछ लें जन आंदोलन कौन सी बीमारी से रिलेटेड है तो आप बोलोगे ट्यूबरक्लोसिस से। ट्यूबरक्लोसिस में अगर बात करूं तो हाईएस्ट केस कौन से स्टेट में आते हैं, कौन सी स्टेट और यूनियन टेरिटरी में आते हैं, तो वो है दिल्ली में। अभी ये रिसेंटली रिपोर्ट आई थी। और अगर सबसे लोवेस्ट में बात करूं तो वो है केरला में, ठीक है।
आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो। अगर मैं मेघालय की बात करूं, मेघालय की बात करूं तो अभी recently living root bridge, living root bridge news में था, है ना, आपने पढ़ा ही होगा इसको, यूनेस्को का दर्जा मिला था। और क्या था न्यूज में? मामूल केव, माहूमूल, मामूल केव, इसको क्या मिला था? ये फ-, इंडिया की फर्स्ट जियो हेरिटेज साइट है, आप ये भी ध्यान रखना मोमूल केव के बारे में। और क्या याद रख सकते हो, एशिया का फर्स्ट ड्रोन डिलीवरी जो मेडिसिन डिलीवर हुई थी, मैंने आपको बताया था, वो कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी मेघालय में, है ना। तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो टेंथ क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, which of the following is the host country of international conference standing with the Ukrainian people. कौन सी कंट्री ने ये अभी लॉन्च किया है, कौन सी कंट्री इसे होस्ट कर रही है? तो वो होस्ट कर रही है फ्रांस, ठीक है। फ्रांस के बारे में आप ध्यान रख सकते हो। ये वाली अगर कॉन्फ्रेंस आपसे पूछ लें standing with the Ukraine people, तो आप बोलोगे किसने किया है? फ्रांस ने, है ना। और इसमें क्या याद रखना है, अच्छा रिसेंटली अभी मैं ये रिकॉर्ड ही कर रहा था, तो थर्टी सिक्स्थ जो राफेल आना था इंडिया में वो डिलीवर हो चुका है। किसने किया था? फ्रांस ने, है ना। तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो। फ्रांस से आपको क्या याद आता है? International film festival of India की होस्ट कंट्री कौन है? फ्रांस, है ना। और क्या याद रख सकते हो, अभी जो न्यू पीएम बनी थी ना फ्रांस की, वो कौन है? Elisabeth Borne, Elizabeth, Elisabeth Borne, है ना। और यहाँ के ये पीएम है, और यहाँ के अगर प्रेसिडेंट पूछ लें तो वो है इमैनुअल मैक्रोन, जो हमेशा न्यूज में भी रहते हैं, है ना। तो आप ये चीज, दोनों चीज ध्यान रख सकते हो, एलिजाबेथ बॉर्न और इमैनुअल मैक्रोन, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which airline has been awarded as the safety performer of the year? कौन सी एयरलाइन बन गई है जिसकी हंड्रेड परसेंट सेफ्टी रहती है, है ना। तो अभी वो बनी है स्पाइस जेट। स्पाइस जेट को दे दिया ये अवार्ड, है ना। दे, ये किसने दिया है? दिल्ली एयरपोर्ट अवार्ड ने दिया है, दिल्ली एयरपोर्ट के द्वारा ये अवार्ड दिया है। तो आप ये चीज ध्यान रखना, स्पाइस जेट बनी है safety performer of the year, है ना, airline. India and which country has signed a joint statement of intent on migration and mobility? Recently India ने, भारत सरकार ने फिनलैंड के साथ माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पे जॉइंट स्टेटमेंट साइन किया है। तो आपसे अगर पूछ लें कि कौन सी कंट्री के साथ साइन किया है, तो आपका जवाब होगा फिनलैंड के साथ। फिनलैंड के बारे में अगर मैं बताऊं तो फिनलैंड का कैपिटल क्या है? हेलसिंकी। हेलसिंकी इसका कैपिटल है। और, और क्या जान सकते हो आप, ये कौन-कौन सी कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करता है? ये शेयर करता है स्वीडन, ठीक है, स्वीडन जिसका, अ, फुल वो जिसका कैपिटल है स्टॉकहोम, नॉर्वे, ठीक है, और रशिया के साथ, तीनों कंट्री के साथ ये अपनी बॉर्डर शेयर करता है फिनलैंड। और हर बार आपने देखा होगा कोई ना कोई इंडेक्स में फिनलैंड हमेशा आगे ही होता है। फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, ये तीनों कंट्रीज ही आगे होती हैं, है ना। तो हैप्पीनेस इंडेक्स हुआ, कोई भी इंडेक्स हुआ, इसमें यही कंट्रीज आगे होती हैं। अब मैं आपको बताऊं कि यहाँ की आपको पीएम का नाम पता होगा, सना, हाँ सना मैरिन, हाँ सना मैरिन। ये पता है आपको वर्ल्ड की यंगेस्ट पीएम है यहाँ की, ये दुनिया की यंगेस्ट पीएम है, Prime minister, youngest prime minister of world नहीं है, सना मैरिन, है ना? शायद ये थर्टी फोर ईयर्स की है हाँ थर्टी फोर ईयर्स की आप ये भी ध्यान रख सकते हो। तो वो कहाँ की है? फिनलैंड की। ये क्वेश्चन आया भी है सना मैरिन से रिलेटेड, है ना? तो आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वनीकरण afforestation project to root out invasive plants launched by which state? वनीकरण अभी रिसेंटली, वनीकरण मीन्स क्या होता है? Afforestation project to root out invasive plants, ठीक है, जो इन्वेसिव प्लांट्स है जो दूसरे प्लांट्स को खराब करते हैं तो उसको क्या करेंगे, ये निकाल देंगे। स्पेशली सेना स्पेक्टिकल्स, ये इनका ये कोई नाम होगा। तो ये कौन से सर, कौन सी सरकार ने किया है? ये किया है केरला में, ठीक है, विद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ किया है। अगर आपसे पूछ लें वनीकरण रिसेंटली अभी कौन सी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, तो आपका जवाब होगा केरला, है ना, आप ये ध्यान रख सकते हो। अब मैं केरला से तीन चार चीजें आपको बता देता हूँ। अभी रिसेंटली यहाँ पे ना एक अलीना, अलीना मल्टीफ्लोरा, हाँ ऐसे क्वेश्चन आते हैं देखो आपको, एलिना मल्टीफ्लोरा ये ना अभी रिसेंटली एक न्यू स्पीसीज पाई गई थी, कहाँ पे? केरला में। ये आपसे डायरेक्ट पूछ लेंगे अलीना मल्टीफ्लोरा कहाँ की है, तो ये आप बोलोगे केरला में पाई गई थी। ये क्या, क्या है? प्लांट है, है ना। और इसमें क्या याद रख सकते हो, अभी रिसेंटली ना थ्री इंडियन सिटीज को वो मिला था UNESCO network of learning cities, learning cities मिला था। अगर आप, मैं आपसे पूछ लूं तीन सिटीज कौन सी थी वो, तो पता है उसमें दो तो केरला की थी, टू केरला की थी और वन कहाँ की थी? तेलंगाना की, ठीक है, तेलंगाना की। जो दो केरला की थी उसका नाम है त्रिशूल और नीलंबूर। हाँ त्रिशूल, त्रि, क्या है, त्रिशूर, त्रिशूर और नीलंबूर, हाँ नीलंबूर ही है। अगर मुझसे कुछ प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत होती तो माफी चाहूंगा मैं। और एक तेलंगाना की थी, तो आप ये चीज केरला से ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो 14 क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। आप मुझे बताओ कि जो स्ट्रेंथ है सुप्रीम कोर्ट में including chief justice of India वो कितनी है, ठीक है, कितनी सैंक्शन है, तो आपका आंसर होगा सर 34। अब मैंने ये क्यों क्वेश्चन लिया है, इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि रिसेंटली अभी, अभी रिसेंटली दीपांकर दत्ता जो कि बॉम्बे हाई कोर्ट में थे, अभी उन्हें रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट जज का सुप्रीम कोर्ट जज अपॉइंट किया है, तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो। तो अभी स्ट्रेंथ कितनी हो गई है, अभी स्ट्रेंथ हो गई है अपनी 28, ठीक है, और चाहिए कितनी अपन को, अपन को चाहिए 34 including chief justice of India, है ना, 33 चाहिए including chief justice of India. तो अब कितने ज-, कितने जजेस की जरूरत है यहाँ पे, तो अब 5 जजेस की यहाँ पे जरूरत है, ठीक है, नीड है। तो यही बात बोली है, the centre court collegium has recommended to the centre the names of 5 high court जज। ये 5 हाई कोर्ट जजेस का नाम मांग रहे हैं जो हम अपॉइंट कर सकें एपेक्स कोर्ट जजेस में। तो उनका नाम क्या क्या दिया है, जस्टिन विपिंग संघी, जस्टिन ये, तो ये जब अपॉइंट होंगे तो मैं इनके बारे में आपको बताने की कोशिश करूंगा, है ना। तो आप ये चीज ध्यान रखिएगा कि 34 होती है।
और अच्छा अगर आपसे पूछ लें सुप्रीम कोर्ट कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल में होता है तो आपका जवाब होगा सर आर्टिकल 124 टू 147 ठीक है, कौन से पार्ट में है? ये है पार्ट फिफ्थ में। ठीक है, कौन से स्टेप, कौन से एक्ट के थ्रू ये स्टेब्लिश हुआ था? ये स्टेब्लिश हुआ था गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट 1935 में। ठीक है, अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, रिसेंटली अभी न्यूज़ में था, all women bench in Supreme Court. ठीक है, ये कब बनी है? अभी रिसेंटली ऑल वुमेन बेंच, ठीक है, आई थी, वो कौन सी थी? वो थर्ड थी। ठीक है, और जिसमें सारी जो वुमेन थी है ना उस बेंच में, तो कौन कौन थी उसमें? जस्टिस हिमा कोहली है ना, और बेला एम त्रिवेदी। आप ये नाम याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये थर्ड टाइम हुआ है हिस्ट्री में, है ना। तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। India plans to commission 20 nuclear power plant, कब तक कर देगा, कौन से ईयर तक कर देगा ये चीज? तो अभी रिसेंटली बात हुई है कि हम पावर प्लांट 2031 तक हम 20 न्यूक्लियर पावर प्लांट कर देंगे। अगर मैं अभी आपसे पूछूँ कि अभी कितने न्यूक्लियर पावर प्लांट है, तो आपका जवाब होगा आठ। एट न्यूक्लियर पावर प्लांट अभी ऑपरेशनल है। और जब अगर मैं ओल्डेस्ट और फ़र्स्ट पावर प्लांट की बात करूँ तो वो है अपना तारापुर, तारापुर पावर प्लांट, जो कि कहाँ पे है? जो कि है महाराष्ट्र में, है ना। तो आपको इसमें और कुछ याद नहीं रखना है, बस ये याद रखना कि जो फ़र्स्ट होगा ना वो कहाँ पे होगा? काकरापार में होगा, गुजरात में, है ना। तो आप ये चीज भी ध्यान रख सकते हो, काकरापार गुजरात में। तो अब भी टोटल कितने हैं अपने पास? आठ और बीस और कमीशन हो जाएँगे, टोटल बीस कमीशन हो जाएँगे 2031 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्विज ऑफ द डे आपके लिए, which country prints first bank notes with women signature? कौन सी कंट्री ने ये कर दिखाया है? तो ये करा है कौन सी कंट्री ने? ब्राजील, यूएसए, जापान, यूके। आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में बताओगे, और वो दो कौन वुमेन्स है उनके बारे में भी मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। और थैंक्स क्रिश राजपूत, जो कि आपने बहुत अच्छा कमेंट किया कि आपको बहुत अच्छे अच्छे समझ में आ रहा है, बोरिंग नहीं लग रहा है। मैं अपना पूरी कोशिश कर, कर रहा हूँ कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाऊँ। और दे, देवीलाल जांगीद को भी मैं थैंक्स बोलना चाहूँगा कि आपने हिंदी मीडियम से भी होके आप इतना अच्छा कवर कर रहे हैं चीज़ों को। तो thank you for watching this video. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बेहद पसंद आ रहा होगा, ये सीरीज पसंद आ रही होगी। अगर आप करंट डेली CURRENT AFFAIRS पढ़ना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। And for the PDF you can follow us on our Telegram channel desiretolearn. This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और अपना ध्यान रखिए।